आज का हमारा टॉपिक है cleavage, या cleavage को हम और किन नामों से जानते हैं, तो इस cleavage को हम जो है cellulation भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? cellulation कहते हैं। cellulation क्यों कहते हैं? उसका रीज़न ये है कि इसमें क्या होता है, न्यू सेल का फॉर्मेशन होता है, तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, cellulation के नाम से जानते हैं, या इसको हम क्या कहते हैं, segmentation भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं, segmentation. Segmentation को हिंदी में क्या बोलते हैं, विखंडन बोलते हैं। ठीक है, तो यानी कि इसमें विखंडन होता है। विखंडन किसके अंदर होता है, जाइगोट के अंदर होता है। यानी कि जब जाइगोट मल्टी सेलुलर सेल में चेंज होता है तो उस प्रोसेस को ही क्या बोलते हैं, segmentation बोलते हैं। तो cleavage को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं विदलन। ठीक है, क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं विदलन। ठीक, ये विदलन। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि जैसा कि आपको मालूम होगा cleavage कब होता है, तो cleavage जो है वो फर्टिलाइजेशन के बाद में होता है। ठीक है, कहाँ पे होता है विदलन? अब देखिए, पहली चीज़ पहली चीज़ तो ये कि cleavage कहाँ होता, कब होता है, तो आपको ध्यान देना है कि cleavage जो है वो मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूजन के बाद में ये प्रक्रिया स्टार्ट होती है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि फर्टिलाइजेशन के कितने घंटे के बाद जो cleavage है वो स्टार्ट होता है, तो आपको याद रखना है कि निषेचन के लगभग 24 घंटे के पश्चात मानव जाइगोट में विदलन की प्रक्रिया क्या होती है, स्टार्ट होती है। और तीसरा प्रश्न यह है कि cleavage कहाँ होता है, तो आपको ध्यान देना है कि cleavage जो होता है वो किसके अंदर होता है, ओविडक्ट यानी कि फैलोपियन ट्यूब के अंदर ही cleavage की प्रक्रिया स्टार्ट होती है। ठीक है, और cleavage प्रक्रिया के उपरांत जो यानी कि विदलन द्वारा जो नई संततियां बनती हैं, उन संतत कोशिकाएं जो बनती हैं उसको हम क्या कहते हैं, ब्लास्टोमेयर कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं उसको, हम कहते हैं ब्लास्टोमेयर। ठीक है, ब्लास्टो ब्लास्टोमेयर, उसको ब्लास्टोमेयर कहते हैं। ठीक है, या हिंदी में आप इसको क्या बोल सकते हैं, कोरकखंड के नाम से जानते हैं। तो ये जो ब्लास्टोमेयर है यानी कि जो ब्लास्टोसिस्ट या कोरकखंड है, ये कहाँ बनता है, ओविडक्ट के अंदर, फैलोपियन ट्यूब ट्यूब के अंदर ही बनता है। ठीक, अब इसके बाद में हम बात करते हैं कि जो ये cleavage है यानी जो cleavage टर्म है, तो इसको किस साइंटिस्ट ने दिया था। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि The term cleavage was given by, the term cleavage was given by Von Baer, ठीक है, वान बेयर ने ये टर्म दिया था। कौन सा टर्म? Cleavage, ठीक है। Cleavage टर्म को किसने दिया था? Cleavage, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किसमें क्या है। अब देखिए यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है cleavage को लेकर कि cleavage क्या होता है। देखिए, in fertilized egg O R activated egg, यानी कि जब फर्टिलाइजेशन एग के साथ स्पर्म का फ्यूजन हो जाता है तो फर्टिलाइजेशन हो जाता है, उसको फर्टिलाइज एग कहते हैं। एक्टिवेटेड एग, या इसको आप बोल सकते हैं एक्टिवेटेड एग के नाम से। क्यों कहते हैं? क्योंकि क्या होता है कि जब तक एग के साथ फर्टिलाइजेशन नहीं हो जाता है, ठीक है, जब तक एग के साथ में फर्टिलाइजेशन की क्रिया नहीं हो जाती है, जब तक एग के साथ में फर्टिलाइजेशन की क्रिया नहीं हो जाती है, जब तक ये जो एग का साइटोप्लाज्म होता है वो एक्टिवेट नहीं होता है। तो जैसे ही फर्टिलाइजेशन क्रिया संपन्न होती है तो एग का जो साइटोप्लाज्मिक इंडेक्स होता है, जो साइटोप्लाज्म होता है, वो क्या हो जाता है, वो एक्टिवेट हो जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है कि activated egg. The egg undergoes repeated cell division, और एग में क्या होने लगता है, बार बार क्या होने लगता है, कोशिका विभाजन की क्रिया होने लगती है। Which occur rapidly producing a multicellular structure, और इस तरह से बार बार विभाजन की वजह से क्या होता है कि एक जाइगोट से एक मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर बन जाता है, मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर बन जा-, बन जाता है विदाउट ये चेंजिंग इन साइज। ये देखिए, अ, महत्वपूर्ण लाइन लिखा गया है कि जाइगोट से मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर बनता है। जैसे देखिए मान लेते हैं, ये मान लेते हैं कि क्या है, जाइगोट, ठीक है, जाइगोट है, ठीक। अब ये किसमें चेंज हो जाता है, मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर में, मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर में इसमें कई सेल दिख रहे हैं आपको ना, तो ये क्या हो गया, मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर हो गया, ठीक, multicellular structure without changing its size. कहने का मतलब है कि जो जाइगोट का जो साइज होता है उस साइज में कोई परिवर्तन नहीं आता है, लेकिन उसके अंदर कोशिकाओं की संख्या क्या होती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि जब, अ, जाइगोट के अंदर cleavage प्रक्रिया, विदलन की प्रक्रिया स्टार्ट होती है तो बिना किसी चेंजिंग के, बिना साइज के चेंजिंग के वो क्या हो जाता है, मल्टीसेलुलर हो जाता है।
आगे बात करते हैं, all these rapid meiotic cell division are collectively called cleavage और segmentation. तो इस प्रकार के डिवीजन को हम क्या बोलते हैं, cleavage या segmentation के नाम से जानते हैं। Due to the process of cleavage a single celled zygote through a successive mitotic cell division change into complex multicellular structure. और इस तरह से सिंगल सेल जो स्ट्रक्चर जाइगोट होता है वो मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर में चेंज हो जाता है। और ये मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं हम, ब्लास्टोमेयर के नाम से जानते हैं। ब्लास्टोमेयर को हम हिंदी में क्या कहते हैं, कोरक खंड, ठीक है, क्या कहते हैं, कोरक, कोरक खंड के नाम से जानते हैं, कोरक खंड कहते हैं, ठीक। अब चलिए हम देख लेते हैं कि जो cleavage है और माइटोसिस यानी समसूत्री विभाजन, उसमें क्या अंतर होता है, क्योंकि समसूत्री विभाजन में भी एक कोशिकाओं से नई कोशिकाएं बनती हैं, क्रोमोसोम नंबर उसमें सेम होता है, और cleavage में भी एक कोशिका से नई दो नई कोशिकाएं बनती हैं और इसमें भी क्रोमोसोम नंबर क्या होता है, सेम रहता है। लेकिन फिर भी cleavage और जो नॉर्मल माइटोसिस सामान्य समसूत्री विभाजन होता है उसमें अंतर होता है। तो पहला देखिए अंतर क्या दिया गया है, newly formed cell are known as blastomere, यानी कि cleavage से जो नई कोशिकाएं बनती हैं, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, ब्लास्टोमेयर के नाम से जानते हैं, कोरक खंड के नाम से जानते हैं। और माइटोसिस से जो नई कोशिकाएं बनती हैं उसको क्या बोलते हैं, डॉटर सेल कहते हैं, यानी कि संतत कोशिका या पुत्री कोशिका के नाम से जानते हैं। Newly formed cell are known as daughter cell. तो पहला ये अंतर हो गया। दूसरा है इंटरफेज इज शॉर्ट, जो cleavage का इंटरफेज होता है, ठीक है, अंतरा प्रवस्था जो होती है वो क्या होती है, शॉर्ट होती है, only S phase is present, और cleavage में केवल यस फेज ही केवल जो है प्रेजेंट होता है। यहाँ पर कहने का मतलब है कि cleavage में किसी प्रकार का जो है सेल ग्रोथ और डेवलपमेंट की प्रोसेस नहीं होती है, क्योंकि ऐसा होता तो जो जाइगोटिक स्ट्रक्चर साइज है वो क्या हो जाता, चेंज हो जाता। तो यहाँ पर केवल यस प्रवस्था ही प्रेजेंट होती है। और इसमें देखिए इंटरफेज आर लॉन्ग, इसका इंटरफेज लॉन्ग होता है जिसमें G S G two phase होते हैं, ठीक है, तो ये अंतर हो गया। और तीसरा यह है कि कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स इंक्रीज, इसका जो कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स है वो इंक्रीज करता है। कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स क्या होता है, ये जो है जैसे साइटोप्लाज्मिक इंडेक्स होता है, तो साइटोप्लाज्मिक इंडेक्स जैसे मान लेते हैं सेल है, ठीक है, और इसके अंदर ये न्यूक्लियस, ठीक है, तो ये जो न्यूक्लियस है अब ये यहाँ पर साइटोप्लाज्मिक इंडेक्स नहीं बढ़ता है, ठीक है, लेकिन जो इसका न्यूक्लियस का इंडेक्स है वो बढ़ता है, तो इसको हम बोलते हैं कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स के नाम से जानते हैं।
और यहाँ पर देखिए माइटोसिस में क्या होता है, कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स रिमेन कांस्टेंट, और इसमें जो है कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स जो इंडेक्स होता है वो इंक्रीज नहीं करता है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि cleavage और माइटोसिस यानी समसूत्री विभाजन में क्या अंतर होता है। अब हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ cleavage की, ठीक है, कि क्लासिफिकेशन जो किया गया है वो अलग-अलग आधार पे किया गया है। तो पहला देखिए आधार क्या है, जो क्लासिफिकेशन है cleavage का, यानी कि जो विदलन का वर्गीकरण है वो ब्लास्टोमेयर के फेट के आधार पर किया गया है, ठीक है, on the basis of fate of blastomere. तो इसको टू टाइप में डिवाइड किया गया है। पहला क्या है, डिटर्मिनेट cleavage, ठीक है, पहला क्या है डिटर्मिनेट cleavage, और दूसरा क्या है इनडिटर्मिनेट cleavage, ठीक है। तो पहला है डिटर्मिनेट cleavage और दूसरा इनडिटर्मिनेट cleavage. अब देखिए डिटर्मिनेट cleavage क्या होता है, the fate of blastomere is fixed, यानी कि जो ब्लास्टोमेयर का जो फेट होता है, ठीक है, यानी इसकी जो समय सीमा होती है वो क्या होती है, फिक्स्ड होती है, तो इसीलिए इसको कहा गया है determinate cleavage. Blastomere form a particular portion of embryo. ये कंडीशन इस प्रकार का जो cleavage है वो कहाँ पाया जाता है, तो निमेटोडा में, एनिलिडा में और मोलस्का में। देखिए एक पॉइंट और आपको मैं बता दूं कि अगर हम नीट की बात करें, ठीक है, किसकी बात करें, नीट। नीट जानते हैं ना क्या है, नीट आपको मालूम ही होगा अगर आप बायो से पढ़ रहे हैं तो ये आपका ड्रीम भी होगा। तो नीट में अगर हम बात करें तो नीट में क्या है कि जैसे मान लेते हैं कि जो चैप्टर दिया गया है, जैसे ह्यूमन रिप्रोडक्शन दिया गया है, तो अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं तो ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ने से कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। ह्यूमन रिप्रोडक्शन के साथ साथ जो और एनिमल्स हैं, ठीक है, उनके बारे में भी जानना आपको बहुत ज़रूरी है। अच्छा, ह्यूमन के साथ में कौन से एनिमल्स हैं जो काफ़ी मेन हैं जिससे नीट में एग्जाम पूछे जाते हैं रिप्रोडक्शन को लेकर, तो फ्रॉग और रैबिट आपको मिस नहीं करना है, ठीक है, फ्रॉग और रैबिट को मिस नहीं करना है। मतलब ह्यूमन रिप्रोडक्शन के साथ साथ आप फ्रॉग और रैबिट्स के भी जो है स्पेशल कुछ करेक्टर होते हैं रिप्रोडक्शन से, तो उसको भी आपको समझना है। जैसे ह्यूमन में जो है यूट्रस एक होता है, लेकिन रैबिट में दो यूट्रस होता है। तो ये सब इस तरह की जो है विशेष पॉइंट हैं जो वहाँ से रिलेटेड हैं। तो कहने का मतलब है कि केवल आप ह्यूमन रिप्रोडक्शन पे फोकस नहीं करेंगे, उसके अलावा भी अदर्स एनिमल्स के भी रिप्रोडक्शन को आप ज़रूर पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो इस तरह का जो डिटर्मिनेट cleavage होता है वो किसमें पाया जाता है? निमेटोडा में, एनिलिडा में और मोलस्का में। और इनडिटर्मिनेट cleavage जो होता है ये किसके अंदर पाया जाता है? तो इसमें देखिए क्या लिखा गया है कि the fate of blastomere is not definite, ठीक है, these are totipotent in early stage. तो इस स्टेज ऑफ एम्ब्रियो। तो इनडिटर्मिनेट जो cleavage होता है वो किसके अंदर है? वो ह्यूमन बॉडी के अंदर, ठीक है। यानी मानव में फेट ऑफ ब्लास्टोमेयर के अकॉर्डिंग जो cleavage होता है वो किस प्रकार का होता है? इनडिटर्मिनेट टाइप का होता है, ठीक है। किस टाइप का होता है? इनडिटर्मिनेट टाइप का होता है। अगला जो है आधार देखते हैं, तो ये है अगला जो आधार बनाया गया है वो क्या है? On the basis of amount of yolk, ठीक है, यानी कि पीतक की मात्रा की उपस्थिति के आधार पर, ठीक है। मतलब जो एग है उसके अंदर पीतक कितने मात्रा में है। देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर अंडे के अंदर पीतक ज़्यादा है तो cleavage कम होगा, और अगर उसके अंदर पीतक कम है तो cleavage की प्रक्रिया क्या होगी? ज़्यादा होगी। कहने का मतलब यह है कि विदलन को अंडाणुओं में उपस्थित जो पीतक होता है, याल्क जो होता है, वो विदलन की प्रक्रिया को प्रभावित करता है। क्यों? क्योंकि पीतक एक क्या है? निष्क्रिय एवं निर्जीव पदार्थ होता है, ठीक है, निष्क्रिय एवं निर्जीव पदार्थ होता है। समझ में आ गया? चलिए तो हम बात करते हैं कि अमाउंट ऑफ याल्क के आधार पर जो ये cleavage होता है ये कितने टाइप का होता है। तो इसको मोस्टली टू टाइप में डिवाइड किया गया है। बालफोर साइंटिस्ट ने जो है इसको क्लासीफाई किया था। तो ये देखिए आ गया है आउटलाइन। अब देखिए यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन किया गया है टू टाइप में, वो क्या है? कंप्लीट और होलोब्लास्टिक cleavage, ठीक है। अगर हम इसे हिंदी में कहें तो क्या बोलेंगे? पूर्ण भंजी विदलन। क्या बोलेंगे? पूर्ण भंजी विदलन बोलते हैं, ठीक है। कंप्लीट और होलोब्लास्टिक cleavage को क्या बोलते हैं हिंदी में? पूर्ण भंजी विदलन, पूर्ण भंजी पूर्णभंजी विदलन के नाम से जानते हैं। और जो सेकंड है वो क्या है, मेरोब्लास्टिक या इनकम्प्लीट cleavage. इसको हिंदी में आप बोलते हैं अंशभंजी विदलन या अपूर्ण विदलन। तो पहला क्या है, पूर्ण, वो, पूर्ण या पूर्ण पूर्ण भंजी विदलन, और ये क्या है, अपूर्ण या अंशभंजी विदलन, यानी कि अंडे के कुछ ही अंश में विदलन की प्रक्रिया होती है। और पहले वाले में क्या होगा कि पूरे अंडे में विदलन की प्रक्रिया होती है। तो देखिए इसमें क्या लिखा गया है कि when cleavage furrow pass through the egg completely. जैसे मान लेते हैं, देखिए देखिए ये क्या है, एक एग है, ठीक है। फरो का मतलब क्या होता है, खांच होता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पर एक फरो बन रहा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। यानी इसके दो पुल होते हैं एक के, एक एनिमल पुल होता है जो एक्टिव साइटोप्लाज्म का होता है, तो एनिमल पुल और डिजिटल पुल। तो एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक जो फरो का निर्माण है वो हो जा रहा है। तो इस प्रकार के cleavage को हम क्या बोलते हैं, पूर्ण भंजी विदलन के नाम से जानते हैं, ठीक। तो पूरी लंबाई में क्या होता है, फरो का फॉर्मेशन होता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, कंप्लीट और होलोब्लास्टिक cleavage के नाम से जानते हैं। आगे देखते हैं कि इसके टाइप क्या होते हैं। तो ये जो होलोब्लास्टिक cleavage होता है ये टू टाइप का होता है, ठीक है। कौन कौन सा होता है, एक होता है इक्वल होलोब्लास्टिक और दूसरा होता है अनइक्वल होलोब्लास्टिक, यानी कि समान पूर्णभंजी विदलन और असमान पूर्णभंजी विदलन। तो समान पूर्णभंजी विदलन जो होता है वो क्या होता है, तो देखिए इस प्रकार के विदलन में से बने जो जायगोट होते हैं दोनों कोरक खंड समान आकार के होते हैं, ठीक है। इस प्रकार के विदलन से बने हुए जो जायगोट हैं, मतलब जायगोट के अंदर इस प्रकार के विदलन से क्या होता है कि दोनों कोरक खंड जो होता है वो क्या होता है, समान होता है, अनइक्वल नहीं होता है। देखिए इंग्लिश में भी लिखा गया है blastomere are of same size, ठीक है, blastomere are of same size. तो ये कहाँ पाया जाता है, होमोलेस्थल या इस आइसोलेस्थल एग। हमारा वीडियो यूट्यूब पर है टाइप ऑफ एग, तो उसमें आप देख सकते हैं, इस ये सब कंडीशन बताया गया है। तो होमोलेस्थल एग जो होता है या आइसोलेस्थल एग के अंदर इक्वल होलोब्लास्टिक cleavage पाया जाता है। या इसके अलावा मैमल्स के अंदर भी ये कंडीशन होता है, किसमें, यूथेरियन और मेटाथेरियन में, ठीक है, यूथेरियन और मेटाथेरियन में। फिगर बना के आपको समझा देते हैं। जैसे मान लेते हैं ये हो गया एग, इसमें हो गया cleavage, ठीक। तो इसमें देखिए जो ये है, ये है ब्लास्टोमेयर, ये क्या है, इक्वल साइज के होते हैं, तो इसीलिए इसको हम कहते हैं इक्को, इक्वल होलोब्लास्टिक cleavage कहते हैं। और दूसरा क्या है, अनइक्वल होलोब्लास्टिक cleavage, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जायगोट के दोनों कोरक खंड समान आकार के नहीं होते हैं, ठीक है। जायगोट के जो दोनों कोरक खंड होते हैं, ब्लास्टोमेयर होते हैं, वो समान आकार के नहीं होते हैं। तो कैसे होते हैं, एक छोटा होगा और एक कैसा होगा, बड़ा होगा, ठीक है। तो इस प्रकार का जो विदलन होता है वो किसमें पाया जाता है, मीसोलेस्थल एग और मानव में, ठीक है। मीसोलेस्थल एग और मानव में इस तरह के, अ, कंडीशन देखने को मिलते हैं। जैसे मान लेते हैं ये क्या है, एक, अब इसमें जो विदलन हो गया ऐसे हो गया, ठीक है। तो इसमें एक आप देख रहे हैं बड़ा है और एक क्या है, ब्लास्टोमेयर छोटा है। तो इस, इस प्रकार के है cleavage को क्या बोलते हैं, अनइक्वल होलोब्लास्टिक cleavage के नाम से जानते हैं, ठीक। चलिए अब दूसरा टाइप देखते हैं, meroblastic cleavage. Cleavage does not occur in the part of egg where yolk is present. तो इस प्रकार का जो cleavage है वो ऐसे अंडों में होता है जिसके अंदर पीतक की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, तो इसलिए पूरे लंबाई में अंडे के cleavage की प्रक्रिया नहीं हो पाती है, ठीक है। यानी कि इस प्रकार के cleavage में जो कोरक खंड होते हैं वो पूर्णतया विभाजित नहीं हो पाते हैं और जो विदलन की खांचे होती हैं वो केवल सक्रिय, ठीक है, कोशिका द्रव्य का विभाजन ही करती है, ठीक है, निष्क्रिय पीतक का कोई विभाजन नहीं होता है, तो इसलिए ये पूरे लंबाई में विभाजन क्रिया नहीं हो पाती है। Cleavage, cleavage occurs only in cytoplasmic part, ठीक है, यहाँ पर होना चाहिए था एक्टोसाइटोप्लाज्मिक पार्ट, मतलब active cytoplasmic part. Cleavage occurs in, cleavage occurs only in active cytoplasmic part, ठीक है, क्योंकि याल्क के अंदर नहीं होगा। तो इस प्रकार का cleavage कहाँ पाया जाता है, फाउंड इन मेगालेस्थल एग, ठीक है, मेगालेस्थल एग यानी कि ऐसे अंडे जिसके अंदर पीतक की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, तो उसके अंदर ये कंडीशन पाया जाता है। और ये कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, ठीक है।
कौन कौन सा इनका प्रकार है? तो पहला है डिस्कॉइडल मेरोब्लास्टिक cleavage, ठीक है, डिस्कॉइडल मेरोब्लास्टिक cleavage. और दूसरा क्या है? सुपरफिशियल मेरोब्लास्टिक cleavage. तो जो डिस्कॉइडल मेरोब्लास्टिक cleavage है उसको हम हिंदी में बोलते हैं बिंबाभ विदलन, ठीक है, क्या बोलते हैं? बिंबाभ, बिंबाभ विदलन, ठीक। और सुपरफिशियल मेरोब्लास्टिक cleavage जो है इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं सतही विदलन। क्या बोलते हैं? सतही विदलन, यानी सतह पर होती है, ठीक है, तो इसीलिए इसे बोलते हैं सतही विदलन के नाम से जानते हैं। अब देखिए डिस्कॉइडल मेरोब्लास्टिक cleavage क्या होता है, ठीक है। तो इस प्रकार के विदलन में विदलन की जो खांचे होती हैं वो केवल कोशिका द्रव्य के बिंब तक ही सीमित होती है। बिंब का मतलब जहाँ पे एक्टिव साइटोप्लाज्म होता है उसी के अंदर ही cleavage होता है, यानी कि जहाँ पीतक होता है वहाँ पर cleavage नहीं होता है। जैसे मान लेते हैं ये एग है, ठीक है, एक फिगर बनाते हैं, ये क्या है? एग। अब यहाँ से मैं पार्ट डिवाइड कर देता हूँ। यहाँ ये क्या है? एक्टिव साइटोप्लाज्म है और ये क्या है? याल्क। ये क्या है? याल्क। तो जो cleavage होगा यहीं पर होता है, ठीक है, एक पॉइंट पर होता है, एक बिंदु पर होता है। तो इस प्रकार के cleavage को हम बोलते हैं डिस्कॉइडल cleavage के नाम से जानते हैं। इस प्रकार का जो cleavage है वो किसके अंदर देखने को मिलता है? तो रेप्टाइल्स और एबीज। किसके अंदर? रेप्टाइल्स और एबीज, यानी कि पक्षियों में यह कंडीशन देखने को मिलता है। तो इस प्रकार का जो cleavage है वो बर्ड्स, रेप्टाइल्स और प्रोटोथेरियन मैमल्स में देखने को मिलता है। दूसरा इसका है सुपरफिशियल मेरोब्लास्टिक cleavage, यानी कि सतही विदलन। तो इसमें क्या होता है, इस प्रकार का जो cleavage है वो सेंट्रोलेसिथल एग के अंदर, यानी जो इंसेक्ट के अंडे होते हैं, कीट के अंडे होते हैं, उनके अंदर देखने को मिलता है। अब इसके अलावा मछलियों के अंडों में देखने को मिलता है, ठीक है, इंसेक्ट और मछलियों के अंडों में इस, इस प्रकार का cleavage होता है। इसमें क्या होता है कि जो जाइगोट का विभाजन होता है तो विभाजन के समय विदलन की जो खांचे होते हैं वो परिधि पर पीतक रहित कोशिका द्रव्य तक सीमित रहती हैं। जैसे देखिए मैं फिगर के माध्यम से आपको समझाता हूँ। जैसे ये मान लेते हैं क्या है, एग, ठीक है, एग के अंदर यहाँ पे यहाँ पे बीच में क्या है, ये है याल्क, ठीक है, ये क्या है, याल्क मतलब पीतक, और ये है इसका सक्रिय साइटोप्लाज्म। तो जो विदलन की प्रक्रिया होती है वो इसी में होती है, ठीक है, यहीं तक परिधि पर ही सीमित रहता है। तो इस प्रकार के, अब ये क्या हो गया, सतह हो गया, तो इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, सतही विदलन के नाम से जानते हैं, ठीक। तो ये आपने जान लिया कि पीतक के उपस्थिति के आधार पर जो है ये कितने प्रकार का होता है। अब इसका सिग्निफिकेंस वगैरह दिया हुआ है। तो ये हमारा आज का एक टॉपिक था जो काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक था। और इसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे जो है स्टेजेज ऑफ एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, जिसमें मोरुला, ब्लास्टुला और गैस्ट्रुला का डेवलपमेंट देखेंगे। और इसके अलावा इम्प्लांटेशन देखेंगे कि किस प्रकार से इम्प्लांट इम्प्लांटेशन की प्रक्रिया होती है यूट्रस के अंदर, ठीक है, मैकेनिज्म ऑफ इम्प्लांटेशन। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching my video.